ओस वेल्ट करने वाले हैं हमारे टोप ए थुडिन के बारे में ठीक है हम सब्ती क्लास्टूम में इस इंडियन अपने प्लास्रूम सिस्टम को समझला हैं हम सब्टांच के अंदर 2-3 या-4 एयसे विच्छे होते हैं जो टीचिछ की फेवरेट होते हैं सारी हैं उन्हें प्या वह अचीब कर पाते हैं उसके काफी सारे रीजन से पहली तीस तो हम यह सुछते हैं कि या अगर मैं आ जाओंगा मैं यह पोजिशन होल करूगा कौन सी सब्सक्राइब करूंगा यहां हम इसे जलेस हो जाते हैं और कई बार में इसे कॉम्पीट करने की कोशिश करते हैं कौन स सब्सक्राइब करते हैं और स्मार्ट वाले क्लास्रूम की ट्यूशन की पड़ोस के घर की और अपने घर की और अपने दोस्तों की सबकी बाते दिमाग में अपने बसाके हम लोग बैठे होते हैं और सोसते हैं कि हम पढ़ी ठीक है और फिर नेक्स अपने बटन क्या ले ले लेते हैं अरे मुझे से अच्छे से पढ़ना है उसको तुम्हें करना भी है खाली एक दिन में आपको बोल दो पढ़ लो और तुमने भी कहां देदी पढ़ेंगे और तीन दिन बाद कुम फिर उसी ठरे पर वापस आगे नहीं ऐसा नहीं होने दिन हमने इस बारी क्या होता है हम लोग सोचते हम प अच्छे लाइव नहीं करना है तो अब इस सिच्वेशन को कैसे चेंज करना है आपने स्टेप बाइस सबसे पहली तीज तो अपने दिमाग में यह बड़न नहीं लेना है कि मुझे उससे कंप्रीट करना है और आफ तो बीट नहीं तो मैं सिर्फ और सिफ अपना जो है उस तो उसके ओपर फोकस करना है ठीक है तो मैं उसकी लाइन से कोई मतलब नहीं है वो जो करने दो तुम्हें बस अपना हाड़ वरक अपना फोकस और अपने की बड़ाई से प्यार करते हैं अपनी किताबों में मज़े दूं़ते हैं उन्हें मज़ें मज़ा आता है और जब पढ़ रही होते हैं तो अपने दिमाग में यह नहीं सोचते कि मुझे फर्स्ट आना है या मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है वह 100% के साथ अपनी पढ़ाई करते हैं चाहे असपास में कितने भी करन बने पर सक्षर कर्णब करने करने का पुरे स्मेडे यह इस समय तो मैं लाना है कि मुझे कॉन से कॉलिज करने ब़ोला इस समय में में पढ़ाई करी तो सब तो सम्मेरिपे सब्सक्रिक्टर से निहीं कि मुझे दिमांग में गूमती रहनी चाप्टर पढ़ें तो यह सोचना कि यह सची हो गया क्लास्रूम बंद हो गया थे अपनी नहीं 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 स्ट्रीम करते हो जब आप पढ़ाई कर रोके तो फोकस वहां जब तो वह बढ़न भी होता है और एक पैशन होता है नाइटी पर फोकस करना है और जब आपने यह कर लिया देखो सबसे पहले थी दिखो मैंने आ लिखे भी है शुरुआत करनी ही सबसे मुश्किल होती है हम लोग ने कबसे कर रहे थे एप्रेल में का रहे पढ़ेंगे महीं में भी का जून में भी का बट आज जाके आज दो तीनों से जा सबसे पहले अपने ब्रेन में अपना विजन क्लियर करने आपको यह नहीं सोचना है कि फस्ट आऊंगा यह विजन क्लियर करना है कि इस साल जो है इस महीने तो है पूरी महनत के साथ पढ़ाई करूंगा I will be a different person कई बच्चे होते 50-70% लाते होते हैं पहले और पता नहीं च किसी को मत बताना इस साल तो ना में महनत लगन से नंबर लाओंगा यह बात अपने मूंसे मन बोलना ठीक है सिर्फ खुद को बताना और अपने दिमाग को बताना लॉक लगा देना और और फिर देखना आपकी पढ़ाई में कितनी एफेक्टिवनेस हाईगी किसी के साथ श कि इसे कुछ दिनों से आपने करा भी है कि मैंने अपनी हाडवर्ग पर फोकस करना है और जब पढ़ाई होगे तो भी इमत सोच होड़ा हो या मैं इतने percentage score गर निकले पढ़ू, नहीं, आपको यह सोचना है कि मुझे 100% focus और hard work के साथ पढ़ना है, और अपनी productivity को increase करना है, बस और बस आपको यह वात सोचना है, कि आ दो घंटे पढ़ना हूँ, आ दो घंटे में दो घंटे की productivity आई है, तो कल से थोड़ से टाइम और इंक्रीस करूंगा और productivity अपने अंदर लेकर होगा, और last moment जब मेरा exam का आखरी दिन आएगा, उस सम्वे पर बस मुझे revision करना है, ऐसा plan आपको अपने दिमांग में बनाना है, कि मैं last moment के लिए जैसे पहले होता था, मेरी सारी books पढ़ी होती थी उसमें notes highlight और रखे होती थे चैप्टर के explanation लिए channel link given है, channel page आओ, देखो, so many videos are there, आपको मैंने अभी कल एक best time table video बताई थी, जिसके हिसाब से minimum 4-5 घंटे regularly कैसे पढ़ोगे, मैंने उससे पहले एक video बनाई थी जिसको तुम्हें motivation से ऐसा भर देगी, जो तुम्हें 2-3 महीने अर्राम से तुमारा जो vision है दिमाग के दर्वाजे सब खोल देगी कि कैसे पढ़ना है, सब given high tap में उन्हें देखो, study hacks देखो, जो मैंने बताई है and start studying, और जो मैंने समझी है और मुझे तुम्हें सथ share करनी है, ठीक है, it is never too late to start, कई बच्चे आखरी में भी जो है अपनी पढ़ाई शुरू करके वहा लिए हर कोई अपनी life का कोई भी काम जो है, enjoy के साथ मजे के साथ करना चाहता है, समझगे मेरी बात को, तो इसलिए, be as early as possible, यह early as possible का मतलब यह है, जितनी जल्दी अपना syllabus complete कर सकते हो, उतनी जल्दी करो, जितनी जल्दी आप यह सोच सकते हो, हम कई बार तो है plan plan करते रहत सकते हैं, और जब syllabus complete होता है, फिर यह करना है, अब revision करना है, अब भी कैसे आने दे, destruction को बीश है, फिर जब revision complete होता है, अब तो exam के लिए पढ़ना ही है, आपको अपनी approach लेती है, उसके लिए I am always there with you, और last चीज यही कहूंगी, कि वो दिमाग में छोड़ दो, first आने, second आन mindset ही नहीं होता, जब पढ़ रहे हैं, 100% focus on मजे के साथ पढ़ेंगे, और tension नहीं लेंगे, तो with this I am in this video, तो आप आज से समझ जो, जितना जल्दी start कर सकते हो, उतना जल्दी start करो, आज क्या है, अब July चल रही है, जिस भी महीने में आपकी वीडियो देख रहे हो, it's never too late, त start करो आज से ही, and you will see the change, और बात लोग कर लो अपने दिमा के अंदर, now I am going, and let's meet in the next video.